Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमबीबीएस की पांच सीटें Covid warriors के लिए रिजर्व कर दी गई हैं। मतलब कि जिन बच्चों के पेरेंट्स Covid warriors हैं और उनकी डेथ हो चुकी है Covid के कारण, तो वो सीटें इनके लिए रिजर्व हैं और इन सीटों के लिए MCC ने application भी इनवाइट कर दी हैं। ये पांच सीटें कौन-कौन सी कॉलेज में हैं, इसके लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं और इन पर एडमिशन लेने का प्रोसीजर क्या है, वो मैं इस Video में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इन पांच सीटों के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो इसके लिए सभी Covid warriors एलिजिबल हैं और Covid warriors का मतलब है पब्लिक हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स, जिसमें कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स भी शामिल हैं, जिन्होंने Covid नाइन्टीन के पेशेंट की केयर की है या डायरेक्टली कांटेक्ट में आने के कारण वो इम्पैक्ट हुए हैं, यानी कि उन्हें Covid नाइन्टीन हो गया है। इसमें प्राइवेट हॉस्पिटल स्टाफ, इसके अलावा retired volunteer, local urban bodies, इसके बाद में जो सुविधा पर कर्मचारी थे, इसके अलावा जो डेली वेजेज हैं, एडहोक जो हॉस्पिटल्स से, जो स्टेट के सेंट्रल के हॉस्पिटल्स हैं, उन्होंने आउटसोर्स से स्टाफ हायर किया है। इसके बाद में ऑटोनोमस हॉस्पिटल जो सेंट्रल के, स्टेट के और केंद्र शासित प्रदेशों के हैं। इसके अलावा जो एम्स, आईएनआई हॉस्पिटल हैं सेंट्रल मिनिस्ट्री के, तो ये सारे के सारे स्टाफ मेंबर्स इसमें शामिल हैं। इसके अलावा Covid warriors के बच्चे जिन्होंने नीट क्वालिफाई किया है वो इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें जो application जो फिल की जाएगी, रूट की जाएगी, वो रिस्पेक्टिव डीएमई के थ्रू की जाएगी, यानी कि स्टेट डीएमई के थ्रू ये application MCC को भेजी जाएगी, क्योंकि ये सेंट्रल पूल कोटा की पांच सीटें हैं Covid warriors के लिए। मैं इसका प्रोसीजर आपको बाद में बताता हूं कि कैसे कैसे आपने इसके लिए अप्लाई करना है। अब इसमें ये जो पांच सीटें हैं इन पांच मेडिकल कॉलेज में रिजर्व हैं। सबसे पहले लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज जो गर्ल्स के लिए है, उसमें गर्ल्स की सीटें यानी कि एक सीट है। इसके बाद MGM Wardha Maharashtra, NCB Jabalpur, JLN Ajmer और इसमें हल्द्वानी उत्तराखंड में, इन पांच कॉलेजों में एक एक सीट रिजर्व है। Covid warriors के लिए पांच सीट रिजर्व हैं। अब मैं आपको यहां पर बताऊंगा कि आपने इसके लिए अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए इसमें ये application फॉर्मेट दिया गया है। इस application फॉर्म को आपने फिल करना है। कैंडिडेट नेम लिखना है, रिलेशनशिप लिखना है Covid warriors के साथ में, फादर मदर नेम लिखना है, इसके बाद जेंडर, नीट का ऑल इंडिया रैंक लिखना है, नीट रोल नंबर लिखना है और जो ये पांच कॉलेज हैं इनका आपने चॉइस फिलिंग के लिए ऑर्डर लिखना है, पहले कौन सी चाहिए बाद में कौन सी चाहिए। इसके बाद आधार नंबर लिखना है, मेडिकल रिपोर्ट, डेथ सर्टिफिकेट जिनके कारण Covid नाइन्टीन जो वॉरियर्स हैं उनकी डेथ हुई है, वो डेथ सर्टिफिकेट नंबर यहाँ लिखने हैं। इसके बाद अगर कोई इंश्योरेंस है स्कीम तो वो लिखना है और उसके बाद आप कौन सी स्टेट डीएमई में आते हैं, यानी कि कौन से स्टेट अथॉरिटी से आते हैं वो उसका नाम लिखना है, कैंडिडेट के यहाँ सिग्नेचर करने हैं। इसके बाद एक ये फॉर्म दिया गया है, ये फॉर्म फिल करके आपने फिर उसमें स्टेट डीएमई में डिपॉजिट करना है। तो ये तो हो गए दोनों फॉर्म फिल करने का। अब आपको क्या करना है, ये फॉर्म फिल करने के बाद में जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे डेथ सर्टिफिकेट है या और भी जो डॉक्यूमेंट्स हैं Covid नाइन्टीन के वॉरियर्स के, तो वो डॉक्यूमेंट्स इसके साथ में डिपॉजिट करने हैं। अब ये डिपॉजिट कहाँ करने हैं, तो ये सभी स्टेट अपने अपने स्टेट में जो डीएमई है, डायरेक्टर मेडिकल एजुकेशन है, या फिर जो डीएचएस है, डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज है, इनके ऑफिस हैं, वहां पर डिपॉजिट करने हैं ये डॉक्यूमेंट्स आपको। वो सारे स्टेट डीएमई या डीएचएस हैं, वो MCC को ये application एलिजिबिलिटी के अनुसार वो फॉरवर्ड करेंगे। वो पहले स्क्रूटनी करेंगे कि क्या आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो वो MCC को फॉरवर्ड करेंगे और MCC इस पर मेरिट के अनुसार इन पांच सीटों पर अलॉटमेंट करेगा। तो ये है इसका एडमिशन प्रोसीजर। मैं लास्ट में स्पष्ट शब्दों में फिर अगर इसमें आपको कोई कंफ्यूज है तो इसको फिर बता देता हूं कि आपने इसके लिए अप्लाई कैसे करना है। तो जिन कैंडिडेट्स के पेरेंट्स Covid warriors हैं, जिनके कारण Covid के कारण उनकी डेथ हो गई है, वो Covid warriors थे और Covid के कारण उनकी डेथ हो गई है, वो कैंडिडेट ये जो फॉर्मेट है application फॉर्म का वो फिल करके, ये सर्टिफिकेट फिल करके अपने स्टेट डीएमई या डीएचएस ऑफिस में जाएंगे। स्टेट में, हर स्टेट में डीएमई या डीएचएस ऑफिस है। जैसे राजस्थान के आप रहने वाले हैं तो इसमें आरयूएचएस है। अगर आप यूपी के रहने वाले हैं तो लखनऊ में डीएमई ऑफिस है। अगर आप हरियाणा के रहने वाले हैं तो पंचकुला में डीएमई ऑफिस है। तो इस प्रकार से हर एक स्टेट में जो डीएमई ऑफिस है वहां पर ये application आपको application के साथ में ये सर्टिफिकेट और ये डॉक्यूमेंट्स वहां पर डिपॉजिट करने हैं। डिपॉजिट करने के बाद आपका यही काम खत्म हो जाता है। वो डीएमई जो है स्टेट की, वो एलिजिबिलिटी के अनुसार ये application MCC को फॉरवर्ड करेगा और MCC मेरिट के अनुसार ये पांच सीटों पर अलॉटमेंट कर देगा। तो इस प्रकार से ये प्रोसीजर है इन सीटों पर एडमिशन लेने का। ये मैंने इसमें सब कुछ आपको बता दिया है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप YouTube के इस चैनल के कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स लिख के मेरे से पूछ सकते हैं जो भी आपका डाउट है।
इसी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ में मैं Harsahay Chopra आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।